नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Objective Center पर। जैसा कि यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, हमारा mechanic diesel semester first module three fastening and fitting का ये हमारा पीडीएफ है। और ये हमारा जो पीडीएफ है हमारा निम्मी क्वेश्चन बैंक का पीडीएफ है diesel mechanic का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। अगर आप लोगों ने पिछला वीडियो नहीं देखा है तो आप लोग जाके देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमने प्लेलिस्ट का लिंक दे दिया है। ठीक, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दूसरा चैप्टर हमारा mechanic diesel fastening and fitting का। ठीक, तो यहाँ पर देखिए 106 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the screw, यानी कि पेंच का नाम क्या है। तो देखिए यहाँ पर है पेंच का जो नाम आपको दिख रहा है 106 नंबर के यहाँ पर जो क्वेश्चन है, इसमें जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो रहेगा आपका hexagonal socket head thumb screw, यानी कि hexagonal socket head cap screw यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो आपको ये फिगर दिख रहा है। तो 106 का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 107 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the washer. चित्र में ये जो आपको वाशर दिख रहा है, इस वाशर का नाम क्या है। तो देखिए दोस्तों, ये जो वाशर है ये आपका कहलाता है थंब स्क्रू। तो यहाँ पर आपका टैब वाशर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, थंब स्क्रू। देखिए यहाँ पर 108 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the screw, पेंच का नाम क्या है। ये जो फिगर में आपको पेंच दिख रहा है, ये जो हमारा पेंच है हमारा काउंटर सिंक हेड स्क्रू कहलाता है। तो counter sink head screw correct answer हो जाएगा 108 का डी। 109 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the screw. ये जो आपको स्क्रू दिख रहा है चित्र में, ये कौन सा स्क्रू है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो आपको स्क्रू दिख रहा है ये हमारा स्क्रू कहलाता है थंब स्क्रू। तो थंब स्क्रू यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा, थंब स्क्रू। 109 का यहाँ पर बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 110 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the plier, यानी कि चित्र में आपको जो प्लायर दिख रहा है इस प्लायर का नाम क्या है। देखिए जो प्लायर हमारा कहलाता है साइड कटिंग प्लायर। तो साइड कटिंग प्लायर यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 110 का ए। 111 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the counter sink screw. तो काउंटर सिंक पिंच का नाम क्या है। तो यहाँ पर देखिए जो एक काउंटर सिंक पिंच आपको दिख रहा है, ये आपको जो पेंच है ये हमारा कहलाता है कि slotted counter sink head screw. तो स्लॉटेड काउंटर सिंक सिर्फ पेंच यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर 112 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the counter sink screw, counter sink पेंच का नाम क्या है। तो ये हमारा कहलाता है cross recessed counter sink head screw. तो क्रॉस रिसेस्ड काउंटर सिंक सिर्फ पेंच यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा 112 का बी। 113 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the counter sunk screw, counter डूब पेंच का नाम क्या है। तो देखिए यहाँ पर जो आपको काउंटर संक स्क्रू का जो फिगर दिख रहा है ये हमारा है slotted raised counter sink head screw, यानी स्लॉटेड उठाया काउंटर डूब सिर पेंच।
114 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the machine screw head. आपको जो चित्र में मशीन पेंच सिर का प्रकार दिख रहा है क्या है, यानी कि मशीन स्क्रू हेड का ये प्रकार है। तो देखिए ये जो आपको दिख रहा है ये हमारा कहलाता है पैन हेड, यानी कि कड़ाही का ऊपरी भाग, ठीक। तो मशीन पेंच का प्रकार क्या है, तो पैन हेड है ये। देखिए यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन है 115 नंबर का question, what is the name of the nut, अखरोट का नाम क्या है। तो देखिए यहाँ पर जो अखरोट का नाम है ये हमारा कहलाता है कैसल, कैस्टल नट। तो कैस्टल नट यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा 115 का सी। 116 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the nut, अखरोट का नाम क्या है। तो देखिए यहाँ पर ये जो हमारा नट है ये नट कहलाता है हमारा लाक नट, बंद करने वाला नट यहाँ पर 116 का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। 117 नंबर का क्वेश्चन है, which nut is used for structural and machine tool construction, संरचनात्मक और मशीन उपकरण निर्माण के लिए किस अखरोट का उपयोग किया जाता है। तो देखिए संरचनात्मक और मशीन उपकरण निर्माण के लिए जिस अखरोट का उपयोग किया जाता है वो कहलाता है हमारा हेक्सागोनल नट। तो हेक्सागोनल नट यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। 118 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the tool, ये जो आपको टूल दिख रहा है फिगर में ये टूल क्या है। तो ये देखिए ये कहलाता है हमारा फेस रिंच। तो फेस रिंच यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर हमारे 119 number question, what is the name of the tool, ये जो टूल है इसका नाम क्या है। तो ये जो टूल है हमारा हुक रिंच कहलाता है, हुक रिंच यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 120 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the nut mark as the X, X के रूप में जो चिन्हित भाग है ये हमारा क्या कहलाता है। तो देखिए यहाँ पर जो यक्स के रूप में ये दोनों जो आपको दिख रहा है ये हमारा कहलाता है थंब नट। तो थंब नट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 121 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the nut, ये जो आपको नट दिख रहा है चित्र में ये इसका नाम क्या है। तो देखिए ये जो नट है ये हमारा है डोमेड कैप नट। तो डोमेड कैप नट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए हमारा अगला जो क्वेश्चन है वो है 122 नंबर का। 122 नंबर का क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर, what is the name of the nut, ये जो आपको चित्र में नट दिख रहे हैं ये कौन सा नट है। तो ये नट कहलाता है हमारा हेक्सागोनल नट विथ कॉलर। यहाँ पर देख सकते हैं नीचे आपको ये आपका कॉलर लगा हुआ है, तो hexagonal nut with collar correct answer हो जाएगा। 123 नंबर क्वेश्चन है, which type of nut required to align the axle shaft hole and slot of the nut for locking, ताला लगाने के लिए एक्सल शाफ्ट छेद और अखरोट के स्लॉट को संरेखित करने के लिए किस प्रकार के अखरोट की आवश्यकता होती है। तो देखिए इसके लिए जिसकी ज़रूरत पड़ती है वो हमारा रहता है कैस्टल नट। तो कैस्टल नट यहाँ पर 123 का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा। 124 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the key, ये जो चित्र में आपको की दिख रहा है ये कौन सा की है? तो ये हमारा कहलाता है हालो सैडल की। तो हालो सैडल की 124 का ए आंसर करेक्ट हो जाएगा, हालो सैडल की। 125 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the key. ये जो चित्र में आपको की दिख रही है ये किस प्रकार का की है? तो ये हमारा कहलाता है फ्लैट सैडल की। तो फ्लैट सैडल की का ये फिगर है। देखिए यहाँ पर 126 नंबर क्वेश्चन है, which type of locking device used on shaft and similar part. Shaft और इसी तरह के भागों पर किस प्रकार के लॉकिंग डिवाइस का उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है एक्सटर्नल सर्किलिप का। तो 126 के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 127 नंबर का क्वेश्चन है, which type of key used on shaft and hub. Shaft और हब पर किस प्रकार की कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो देखिए शाफ्ट और हब पर जिस प्रकार की कुंजी का प्रयोग किया जाता है ये हमारा कहलाता है पैरेलल संक की। तो 127 के यहाँ पर डी आंसर करेक्ट, पैरेलल संक की। 128 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the bolt. ये जो आपको चित्र में बोल्ट दिख रहा है ये किस प्रकार का बोल्ट है? तो देखिए ये जो बोल्ट है ये हमारा कहलाता है बॉडी फिट बोल्ट। तो बॉडी फिट बोल्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमारा 129 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the key. ये जो चित्र में आपको की दिख रहे हैं इस की का नाम क्या है? तो देखिए ये जो की है हमारा कहलाता है गिव हेड की। तो गिव हेड की यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो हमारा फिगर है गिव हेड की का फिगर है, ठीक। अब एक सौ तीस number question, what is the method of the metal cutting operation. Metal cutting operation की विधि क्या है? तो देखिए यहाँ पर ये जो मेटल कटिंग की ऑपरेशन की जो विधि है ये विधि हमारा कहलाता है घर्षण या अब्रेशन। तो अब्रेशन यहाँ पर देख सकते हैं, इसके ये जो है हमारा अब्रेसिव पार्टिकल होते हैं, ये इस पर पहिए पर अब्रेसिव पार्टिकल होते हैं, इसी के थ्रू क्या होते हैं ये काटेंगे, तो ये हमारा कहलाता है अब्रेशन यानी कि घर्षण। देखिए एक सौ इकतीस नंबर का क्वेश्चन है, what is the method of metal cutting operation. Metal cutting operation की विधि क्या है? तो देखिए यहाँ पर ये जो मेटल कटिंग ऑपरेशन की ये जो आपको विधि दिख रही है ये विधि हमारी कहलाती है फ्यूजन यानी कि विलय। यानी कि यहाँ पर देखिए ये इसमें फ्यूजन की क्रिया हो रही है और इसमें क्या होता है धातु पिघल पिघल के ये नीचे गिर जाएगा, तो फ्यूजन विधि द्वारा ये मेटल कटिंग की जा रही है। अब देखिए यहाँ पर 132 नंबर का question, what is the name of the file. चित्र में आप, आपको जो रेती दिख रहा है या फाइल दिख रहा है ये हमारा क्या कहलाता है सिंगल कट फाइल। यहाँ पर देख सकते हैं ये सिंगल कट है, यहाँ पर एक एक लाइनें हैं, इसलिए हमारा कहलाता है सिंगल कट, ठीक। अब देखिए यहाँ पर 133 नंबर का क्वेश्चन है, 133 नंबर का क्वेश्चन है कि what is the what is the name of the file. देखिए अब यहाँ पर है कि हमारा इस तरह से एक तो सिंगल कट है, जब सिंगल कट के ऊपर एक और कट लग जाता है तो हमारा कहलाता है डबल कट। तो यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, option number B double cut file है ये हमारा, ठीक। What is the name of the file, ये जो फाइल आपको दिख रही है ये किस प्रकार का फाइल है, तो ये हमारा देखिए, ये हमारा क्या है कि इस तरह से उभार उभार वाले जो रहते हैं, इस तरह से जो उभार देख सकते हैं दूर दूर तक, इस ये अटरेंडम है, ये एक लाइन से यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा कहलाता है रस्प कट फाइल। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये रस्प कट फाइल हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, 135 नंबर का question, what is the type of hexa frame. Hexa frame का ये प्रकार कौन सा है? तो देखिए ये जो आपको हेक्सा फ्रेम दिख रहा है ये हमारा कहलाता है एडजस्टेबल ट्यूबुलर। ठीक, तो एडजस्ट एडजस्टेबल ट्यूबुलर टाइप का ये फ्रेम है। तो 135 का यहाँ पर सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। एक सौ सैंतीस नंबर का, 135 का सी हो गया। ये हमारे 136 नंबर का अब है कि name of the method of removing broken stud, टूटे हुए स्टड को हटाने के लिए किस विधि, इस विधि का नाम बताइए। तो देखिए टूटे हुए स्टड को हटाने के लिए जो विधि है ये कहलाता हमारा मेकिंग ड्रिल होल मेथड। तो मेकिंग ड्रिल होल मेथड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। एक सौ सैंतीस नंबर का क्वेश्चन है, name of the method of removing broken stud, टूटे हुए स्टड को हटाने की विधि का नाम क्या है? अब यहाँ पर देखिए ये जो विधि है ये हमारा विधि है कि इजी आउट मेथड। तो इजी आउट मेथड यहाँ पर एक सौ सैंतीस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। एक सौ अड़तीस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the drilling machine. चित्र में जो आपको ड्रिलिंग मशीन दिख रहा है इसका नाम क्या है? तो देखिए ये जो ड्रिलिंग मशीन है ये हमारा कहलाता है बेवल गियर ड्रिलिंग मशीन। तो बेवल गियर ड्रिलिंग मशीन यहाँ पर हमारा एक सौ अड़तीस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर हमारा एक सौ उनतालीस नंबर क्वेश्चन है, which type of portable drilling machine है वेरिएबल स्पीड। किस प्रकार की पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन में परिवर्तनशील गति होती है? तो देखिए जिस प्रकार के पोर्टेबल ड्रिलिंग मशीन में परिवर्तनशील गति होती है वो हमारा रहता है heavy duty electric hard drill. तो heavy duty electric hard drill यहाँ पर एक सौ उनतालीस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। 140 नंबर का क्वेश्चन है, which part of drill bit fits into the slot of drilling machine spindle. Drill bit का कौन सा हिस्सा ड्रिलिंग मशीन स्पिंडल के स्लॉट में फिट बैठता है? तो देखिए ये जो फिट बैठता है ये हमारा रहता है टैंग यानी कि खटास। यहाँ पर 140 का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब 141 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the angle mark as the X. X रूप में जो आपको ये एंगल दिख रहा है यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, यहाँ से लेकर ये जो आपको एंगल दिख रहा है ये वाला एंगल हमारा क्या कहलाता है? तो देखिए ये जो एंगल है ये हमारा कहलाता है रैक एंगल। ठीक, तो एक सौ इकतालीस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा रैक एंगल। 142 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the material of the hand tap. Hand tap की सामग्री का नाम क्या है? तो देखिए यहाँ पर हैंड टैप सामग्री क्या होती हैं, तो ये देखिए हैंड टैप की जो मटेरियल होते हैं, हैंड टैप के मटेरियल वह मटेरियल रहते हैं हाई स्पीड स्टील के। ठीक, तो हैंड टैप जो होते हैं वह हाई स्पीड स्टील के होते हैं। एक सौ तिरालीस नंबर क्वेश्चन है, which nut provides with nylon ring in the groove. नाली में नायलॉन की अंगूठी के साथ कौन सा अखरोट प्रदान किया जाता है? तो ये जो प्रदान किया जाता है ये किया जाता है सेल्फ लॉकिंग नट का। तो एक सौ तिरालीस का डी आंसर करेक्ट हो जाएगा, सेल्फ लॉकिंग नट। एक सौ चौवालीस number question, which key used for easy fixing and removing, आसान फिक्सिंग और हटाने के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो देखिए आसान फिक्सिंग और हटाने के लिए जो हम लोग की का प्रयोग करते हैं वह हमारा रहता है गिव हेड की। तो एक सौ चौवालीस का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा, गिव हेड की। एक सौ पैंतालीस नंबर का क्वेश्चन है, which key is used while hub slides axially on the shaft, shaft में अच्छी रूप से हब स्लाइड करते समय किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? यह किया जाता है फीदर की का प्रयोग। तो यहाँ पर 145 का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा, फीदर की। अब 146 नंबर क्वेश्चन है, which key is use for tapered shaft fitting, पतला शाफ्ट फिटिंग के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है? तो देखिए पतला शाफ्ट फिटिंग के लिए हम लोग जो कुंजी का उपयोग करते हैं वो कुंजी रहता है हमारा वुडरफ की। तो वुडरफ की यहाँ पर 146 का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। एक सौ सैंतालीस नंबर क्वेश्चन है, what is the pitch of hexa blade, hexa blade की पिच क्या है? तो देखिए हेक्सा ब्लेड की जो पिच है ये कहलाता है डिस्टेंस बिटवीन एडजेसेंट टीथ, यानी कि आसन्न दांतों के बीच की दूरी। अब देखिए यहाँ पर एक सौ अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन है, which type of the file used for filing wood and leather, लकड़ी और चमड़े को भरने के लिए किस प्रकार की फाइल का उपयोग किया जाता है? तो देखिए लकड़ी और चमड़े को भरने के लिए जो इस प्रकार के हम लोग फाइल का उपयोग करते हैं वह हमारा रहता है रस्प कट फाइल। तो लकड़ी और चमड़े को भरने के लिए जो फाइल यूज होती है वह रस्प कट फाइल होती है। एक सौ उनचास नंबर क्वेश्चन है, what is the tolerance of limit and fit system, limit और फिट सिस्टम प्रणाली की सहिष्णुता क्या है? तो देखिए सीमा और फिट प्रणाली का जो सहिष्णुता होती है वो रहता है कि difference between maximum and minimum size, यानी कि अधिकतम और न्यूनतम साइज के बीच के अंतर को हम लोग टॉलरेंस कहते हैं। ठीक, 150 नंबर क्वेश्चन है, which type of fit will have maximum size hole and minimum size shaft, किस प्रकार के फिट में अधिकतम आकार का छेद और न्यूनतम आकार का शाफ्ट होगा? तो ये जो रहेगा वो रहेगा हमारा क्लियरेंस फिट में। तो क्लियरेंस फिट यहाँ पर 150 का बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। एक सौ इक्यावन नंबर का क्वेश्चन है, which type of fit represent the tolerance zone of the hole and shaft overlap each other, यानी कि किस प्रकार का फिट एक दूसरे पर छेद और शाफ्ट के सहिष्णुता क्षेत्र का प्रतिनिधित्व करते हैं। तो ये जो प्रतिनिधित्व करते हैं यह ट्रांजिशन फिट होता है। तो ट्रांजिशन फिट यहाँ पर एक सौ इक्यावन का ये आंसर करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर एक सौ बावन नंबर का क्वेश्चन है, how to hold a small jobs while working on bench grinder, bench grinder पर काम करते समय छोटी नौकरियाँ कैसे पकड़ें? तो छोटे जॉब को कैसे पकड़ते हैं? तो इसे हम लोग पकड़ते हैं कि hold the job with pliers, यानी कि सरलता के साथ काम पकड़ो, यानी कि जॉब को पकड़ो। एक सौ तिरपन नंबर का क्वेश्चन है, what type of operation carried out on the grinding wheel. Grinding wheel पर ऑपरेशन किस प्रकार किया गया है, यहाँ पर जो आपको चित्र दिख रहा है तो ये हमारा जो है ये कहलाता है ड्रेसिंग कहलाता है। ठीक, यहाँ पर ये हमारा ड्रेसिंग करने का कार्य हो रहा है। यहाँ पर देखिए यहाँ पर एक सौ चौवन नंबर क्वेश्चन है, what is the recommended gap between tool post and grinding wheel. Tool post और ग्राइंडिंग व्हील के बीच जो गैप होता है कितना रखा जाता है, तो ये जो गैप होता है ये रखा जाता है दो एम एम का गैप। ठीक, एक सौ चौवन के यहाँ पर भी आंसर हो जाएगा। एक सौ पचपन नंबर क्वेश्चन है, what is the pitch of wave set in hexa blade. तरंग सेट हेक्सा ब्लेड की पिच क्या है, तो देखिए ये जो ब्लेड की पिच होती है ये होता है जीरो पॉइंट एट एम एम। तो तरंग सेट हेक्सा ब्लेड की जो पिच होती है जीरो पॉइंट एट एम एम होता है। एक सौ छप्पन नंबर क्वेश्चन है, which drilling machine is used to drill hole between six M M to twelve M M. छः एम एम से बारह एम एम के बीच छेद ड्रिल करने के लिए किस ड्रिलिंग मशीन का उपयोग किया जाता है, तो इसके लिए जो यूज किया जाता है वो रहता है हमारा ब्रेस्ट ड्रिल। तो ब्रेस्ट ड्रिल यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ सत्तावन नंबर का क्वेश्चन है, what are the tools are use to remove the drills and socket from the machine spindle. Machine spindle से ड्रिल और सॉकेट निकालने के लिए कौन से सेट टूल का उपयोग किया जाता है, तो इसके लिए जो सेट टूल यूज किया जाता है वो हमारा सेट टूल रहता है ड्रिफ्ट एंड हैमर। तो ड्रिफ्ट और हथौड़ा यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ अंठावन नंबर का क्वेश्चन है, which angle helps in the penetration of the cutting edge in the material. सामग्री में काटने के किनारों के प्रवेश में कौन सा कोण मदद करता है, तो ये जो मदद करते हैं हमारा क्लियरेंस एंगल रहता है। तो क्लियरेंस एंगल यहाँ पर एक सौ अंठावन का सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। एक सौ उनसठ नंबर क्वेश्चन है, which tap is a set have twenty degree chamfer at its end. एक सेट में किस नल के अंत में बीस डिग्री चैम्फर होता है, तो ये जो बीस डिग्री चैम्फर होता है यह प्लग टैप रहता है, तो प्लग टैप यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। एक सौ साठ नंबर क्वेश्चन है, why alternate teeth are staggered in the hexa blade. क्यों वैकल्पिक दांत हेक्सा ब्लेड में कंपित होते हैं, तो ये जो कंपित होते हैं ये रहते हैं टू फ्री कटिंग एक्शन, मुक्त काटने की कार्रवाई के लिए होते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर ये हमारा चैप्टर कंप्लीट होता है fastening and fitting का। ठीक, तो और अगला चैप्टर जो हमारा रहेगा, अगला चैप्टर रहेगा हमारा इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स का। यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो चैप्टर होगा mechanic diesel semester first module for electrical and electronics, तो उसे आप लोग देखना मत भूलिएगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को जरूर लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.